हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने यूटूब चैनल smart science classes में और मैं हूँ मदंधागर दोस्तों हम इस क्लास के अंदर गत रिड की हड़ी को समझेंगे इस क्लास के अंदर गत हम बेक बोन को समझेंगे इस क्लास के अंदर हम कशेरुक दंड को समझ कितने सारे नाम है दोस्तो कशेरुक रज्यू से बहुत सारे प्रस्ण आपकी प्रतियों गिता परिक्षाओं में पूछ जाते हैं तो हम हर प्रस्ण को यहां discuss करेंगे दोस्तो तो बिना देरी की शुरुआत करते हैं इस क्लास की तो दोस्तो हम पढ़ने जा रहे हैं कशेरु कशिरूख दंड कशिरूख दंड पढ़ने जा रहे हैं इसी को कहा जाता है कशिरूख रज्जू इसे कहा जाता है वर्टिबल कोलम ठीक है दोस्तो इतने सारे नाम है इसे कशिरूख दंड बोल सकते हैं कशिरूख रज्जू बोल सकते हैं वर्टिबल कोलम कह सकते हैं दोस्त चलिए दोस्तो इसमें कुछ बाते हम पहले डिसकस कर लेते हैं देन हम इसको डाइग्राम से समझेंगे दोस्तो सबसे पहले में बता देता हूँ जो कशेरुक दंड होता है सबसे पहले इसको डिसकस कर लेते हैं सबसे पहले हम देखेंगे जो कशेरुक दंड होता है यहां ग गर्दन से शुरू होता है और कमर तक जाता है तो बहसिक से सिखेंगे कशेरूक दंड कशेरूक दंड गर्दन से लेके गर्दन से कमर तक होता है कमर तक होता है कहां से कहां तक होता है दोस्तों पहला पॉइंट यह गर्दन से लेके हमारी कमर तक होता है ठीक है दोस्तों कार्य देखें आप तो कार्य बहुत सिंपल सा है यह हमारे शरीर को खड़ी अवस्था में रखने में मदद करता है क्या बोल सकते हैं शरीर को खड़ी अवस्था में खड़ी अवस्था में रखने में मदद करता है रखने में मदद करने का कार्य कोन करता है दोस्तों कशिरु कशिरूक दंड की वज़े से ही आप सीधा ख़़ा हो पाते हों अगर आप कशिरूक दंड नहीं हो तो सोचो क्या होगा No ठीक है चली तीसरा पॉंडा आता है दोस्तो Chinese लाता है जोटी अवस्ता ही होती है और कशेरूक दंड में चोटी-चोटी छब्विस अस्थियां होती हैं क्या होती हैं 26 अस्थियां होती हैं जिन्हें क्या नाम देते हैं जिन्हें कह सकते हैं कशेरूका क्या बोलते हैं, जिन्ने क्या केते थेें, जिन्ने क्षरुका इंगलीश में वर्टि ब्रे कहाता है, क्या कहा जाता है, और कितनी होती है, 26 होती है दोस्तों, ठीक है चली ओर बात करें कशेरुक दंड कशेरुक दंड में कशेरुका की संख्या कशेरुका की संख्या दोस्तो हम इसी पॉइंट को घुमा के लिखे है और इसमें ध्यान देने योग बात ये है कि बच्चों में इसकी संख्या कितनी होती है बच्चों में होती है 33 कितनी होती है दोस्तों बच्चों में होती है 33 और वयसकों में इसकी संख्या कितनी होती है कशेरुका की वयसकों में या वयसकों में इसकी संख्या कितनी होती है 26 ठीक है छोटी छोटी अस्तिया होती है जिन से मिलकर पूरा कपूला वर्टिबल कोलम बनता है बच्चों में इ दंड की शुरुवात में यह जो पहली कशेरुका होती है, इस नाम एटलस है, क्योंकि यह बहुत बेसिक प्रस्न हैं, दोस्तों, परिक्षा में पूछ लिए जाते हैं, क्या बोल सकते हैं, कशेरुक, कशेरुक, दंड की पहली कशेरुका, पहली कशेरुका, पहली कशेरुका कौनसी यह एक्सिस दोस्तो अट लस है एट लस है अगर दूसरी कशेरुका पूछे तो दूसरी कशेरुका कोंसी हो जाएगी एक्सिस एक्सिस दूसरी कशेरुक का नाम हो जाएगा एक्सिस यह याद रखने योगे बाते दोस्तों बहुत बार परिक्षा में पूछ लिया जाता है ठीक है चली अगली बात देखते हैं दोस्तों क्या होता है कि इसी कशेरुक दंड अंदर से खोकली रहती है और इसमें मेरू किससे आप स्पाइनल कोड कहते हैं तो क्या बोल सकते हैं कशेरुक दंड में मेरू रचू और कि जाती है दोस्तों इन सब पौइंट को हम डालाक यहीं से कवर करेंगे ठीके दोस्तों चलिए एक बार पुन्ह देख लिजी हमने क्या पड़ा कशे रुबदंड कहा से कहा तक होती है तो यह गरदन से लेके कमर तक फेली रहती है इसका मुख्य कारी क्या है शरीर को किस अवस्ता में रखता है खड़े अवस्ता में रखता है इसमें क कि संख्या बच्चों में दिखी जाए तो 33 होती है परंतु वस्ता में कितनी हो जाती है जुड़ करके 26 यह कैसे जुड़ी कौन सी वाड़ी जुड़ी वह हम डिसकस करेंगे दोस्तों पहली कशे रुबदंड का नाम क्या है दोस्तों एटलस क्या नाम है एटलस है और दू दूसरी कशे रुबदंड में अंदर एक रस्ती एक धागा जाता है जिसे इस पाइनल कोड कहा जाता है इस पाइनल कोड मस्तिश्क का सबसे पीछला भाग होता है जो शरीर में होने वाले रिफ्लेक्स एक्षन यानि प्रति वर्ति किरिया को कट्रोल करने का कारे करता है दोस्तों आई होब ये वाली चीज आपको समझ में आ गई अब हम चलते हैं डाइग्राम के उपर सारे चीजों को अच्छे से समझेंगे दोस्तों देखिए दोस्तों यहां से बनाते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ दोस्तों स्टाटिंग की पहली होती है साथ फिर उसके पस्चाथ एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और बारा दोस्तों साथ के बाद बारा जो होती वो थोड़ी से अलग होती है इनसे और उसके पस्चात आती है फिर अगली एक, दो, तीन, चार, पांच दोस्तों ये पांच इनसे भी अलग होती है और फिर आती है आपकी एक, तो ये भी अलग है दोस्तों और उसके पस्चात आपकी आती है कुछ इस तरह की संरजना तो दोस्तों अपने आप में ये भी एक अलग संरजना है समस्ते है दोस्तों हर चीछ को अपन जो स्टार्टिंग में कितनी थी ये साथ फिर कितनी थी बारा फिर कितनी थी पांच फिर कितनी थी एक और फिर लास्ट में ये कितनी है एक है दोस्तों अब हम इनके नाम देख लेते हैं दोस्तों इसका नाम है सरवाइकल क्या नाम है सरवाइकल वर्टिब्री वर्टी ब्री सर्वाइकल वर्टी ब्री है दोस्तो इसको हिंदी में कहा जाता है ग्रिवा कशेरुका क्या कहा जाता है ग्रिवा कशेरुका कहा जाता है क्या नाम इनका ग्रिवा कर्शेरुका ग्रिवा का मतलब क्या होता है गर्दन दोस्तो ये कशेरुका आपको कहा दिखा दिखाए देगी गर्दन में दिखाए देगी कहां दिखाए देगी गर्दन में तो गर्दन में कौन सी कशिरू का पाई जाती है और यह संख्या में कितनी होती है दोस्तों साथ होती है कितनी होती है साथ होती है और मैंने पहले ही बताया था कि इसमें जो पहली होती है इसका नाम क्या था? Axis. I think, I hope दोस्तों आपको याद होगा. ठीक है? फिरम बढ़ते हैं इन 12 के उपर और 12 के स्टोरी है ये है थोरे सिख. इन वर्टिब्री का नाम क्या है? थोरे सिख वर्टिब्री. क्या नाम है? थोरे सिख वर्टिब्री. दोस्तों ये कहा है? ये वक्ष भाग गले के नीचे ये वाला भाग वक्ष भाग कहलाता है तो इनको कहा जाता है वक्षिय कशेरुका क्या कहा जाता है वक्षिय कशेरुका ठीक है और ये किस भाग में स्थी थे कहां पर इस्थी थे यहां है वक्ष भाग में स्थी थे किस भाग में स्थी थे यहां वक्ष भाग म इसका नाम है लंबर क्या नाम है लंबर लंबर दोस्तों लंबर की एक विश्षता पहले में क्लियर कर देता हूं कि दोस्तों लंबर पहले इसका नाम देख लेते हैं लंबर को कहा जाता है ये कहा होती है वक्षी भाग में और ये बाग होती है कमर में वो कमर को लिखा जाता है कटी कटी कशिरुका क्या लिखा जाता है कटी कशिरुका हिंदी में बोलते हैं और कटी का अर्थ होता है कमर तो याद रखना कमर में कौन सी वर्टिब्री पाए ज आती है और इसी में प्रोब्लम होती है इसी में प्रोब्लम होती है जिसके कारण हमें कमर दर्द की समस्या होती है दोस्तों कमर दर्द की समस्या होती है दोस्तों याद रखना लंबर की जो वर्टिबरी होती है पूरे वर्टिबल कोलम में ये सबसे बड़ी होती है हम इसको बड़ा बना देते हैं यह बड़ी होती है दोस्तों क्या होती है यह बड़ी होती है ठीक है चलिए मैं यहाँ एक बात लिख लेता हूं कटी कशेरु क्या लंबर वटीबरी की बात करते हैं सबसे बड़े यह सबसे बड़ी कशेरु का सबसे बड़ी कशेरु का कहा होती है और कौन सी होती है तो यह लंबर होती है और कहां स्थित होती है कमर में इस्थित होती है दोस्तों अब बात करते हैं इसकी तो दोस्तों इसका नाम है यह जो त्रिक है इसका नाम है त्रिक दोस्तों यह जो संद्रेशना दिखाए देरें कितने स्पोर्ट दिखाए देरें एक डो में कहा जाता है त्रीक कशेरुका क्या कहा जाता है त्रीक कशेरुका दोस्तों याद रखना इसकी संख्या अलग अलग होती है बच्चों में इसकी संख्या पांच होती है और वयसकों में इसकी संख्या एक होती है ठीक है दोस्तों बच्चों में कितनी होती है पांच और वय प्रचे थे फिर वेस्क हुए तो यह आपस में क्या हो गई जूड़ गई फ्यूज हो गई क्या हो गई फ्यूज हो गई जूड़ गई तो पांच से एक बन जाती है यहां तक क्लियर होगा दोस्तों फिर हम बात करते हैं यह एक वाली यह पूच जैसे संद्रशना दिखा दे कोगजी इसको क्या बहुत सकते हैं कोगजी इसका पूरा नाम होता है कोगजी जील ठीक है इसे कोगजी जील भी नाम दिया जाता है दोस्तों इसको हिंदी में कहा जाता है पुच कशेरुका क्या कहा जाता है और पुच कशेरुका इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसी से विक विक्सित होती है वो किस कशेरू का से होती है पुच्छ कशेरू का से होती है तो लिख ले ना बंदरों में पूच्छ किस से होती है बंदरों में पुच्छ कशेरू का से ही पूच्छ विक्सित होती है ठीक है बंदरों में इसी से पूँच बनती है, पूँच बनती है रोस्तो, ठीक है, आजकल इंसानौ में पूँच नहीं पाई जाती, तो I hope फिर से देख लेते हैं, जो स्टार्टिंग की साथ है, उन्हें गरिवा कशिरू का कहते हैं, क्योंकि ये गर्दन में होती है, और कितनी होती है, साथ, फिर आती और इन्हें कहा जाता है, कटी कशिरू का, क्योंकि ये कहां होती है, कमर में, कमर का अर्थ होता है, कटी में, ठीक है, और सबसे बड़ी कशिरू का लंबर ही होती है, और सेक्रम आती है, इसे हिंदी में कहा जाता है, त्रिक और त्रिक कहने का कारण, क्योंकि यहां पर कितन संख्या में कितनी होती है एक होती है और इसका हिंदी नाम क्या है पुछ कशरू का स्टार्टिंग में ये भी बच्चों में चार होती है फिर जूड कर कितनी हो जाती है एक हो जाती है तो इसकी संख्या भी अलग अलग हम लिख लेते हैं पुछ का शुरू का बच्चों में कितनी होती है मेरे भाईयो इसकी संक्या होती है चार बच्चों में कितनी होती है चार और जब वैस का वस्ता आती है तो वैस का वस्ता में कितनी हो जाती है एक तो चार जुड़कर चार जुड़कर कितनी हुई चार जुड़ने के पस्चा एक बन गई चार जोडने के बस्चास कई बन गई चार जोडने का बस चाथ ह pear बन गई एक दूस्तो चली है यहां तक पूरी बात को लिए रहे दोस्तों चली हो इस क्लास में हमने कश्यरूग दंड को अच्छे से समझा लगभग आपकी प्रतियों गिता परिक्षा में जितने भी प्रस्ण बनेंगे यहां से कंप्लिट होगा आई होब दोस्तो यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो जादा से चैन को फैलाइए आप सब्तने आप सब्車ड का ओस्ट बहुत भानynnवाद दोस्तों मिलते हैं अगली आपकी क्लास में जय सब्सक्राइब